क्या रूस, पाकिस्तान और भारत एक साथ आएंगे? क्या जियोपॉलिटिक्स में ऐसा संभव है और आखिर क्यों? जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ जैसा कि हमने कहा था, यूरोप आखिर घुटनों पर आएगा। आखिरकार पुतिन को मिल गई महाजीत, एक मास्टर स्ट्रोक और एक जबरदस्त रणनीति जिसने चारों खाने चित कर दिया। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये जीत अब ऐलान के साथ मिल रही है। वहीं यूक्रेनी राष्ट्रपति इस वक्त क्या कर रहे हैं, जानेंगे क्या है मामला। इसके अलावा बहुत कुछ, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कहते हैं कभी भी किसी दूसरे का मोहरा मत बनिए। जेलेंस्की अमेरिका और नाटो का मोहरा बन गए और बर्बाद कौन हुआ? जेलेंस्की और यूक्रेन, और कुछ भी नहीं। हालात कैसे हैं ये देखिए। जेलेंस्की ने पहले दूसरे देशों में अपने 9 राजदूतों को हटाया, फिर अपने कैबिनेट में फेरबदल किया और उसके अलावे अब यूक्रेन के सुरक्षा सेवा के प्रमुख को बर्खास्त कर दिया। और सबसे बड़ी बात यह है, जिसे बर्खास्त किया है वो व्लादिमीर जेलेंस्की के बचपन के दोस्त हैं और काफी लंबे समय से दोनों एक साथ काम कर रहे हैं। जेलेंस्की ने अपने सरकार के 2 महत्वपूर्ण पदाधिकारियों को उनके पद से हटाया और ये कहा है कि इनकी मिली भगत रही है रूस के साथ। को अब शक लगने लग रहा है कि रूस के साथ ये मिले हुए थे, इसलिए हम हार रहे हैं। और जेलेंस्की अपनी नाकामी को छिपाने के लिए पदाधिकारियों के ऊपर दोष मढ़ रहे हैं। जेलेंस्की ने रविवार देर रात एक वीडियो जारी किया और जिसमें इस बात को कहा कि उन्होंने यूक्रेन की सुरक्षा सेवा के प्रमुख और महाअभियोजक को हटा दिया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हटाने के साथ साथ इन दोनों अधिकारियों पर देशद्रोह का आरोप भी लगा दिया है। जेलेंस्की का कहना है कि देशद्रोह और दुश्मन से मिलीभगत के आरोप में 651 आपराधिक मामले दर्ज किए गए हैं इनके खिलाफ। अब इसका कहना क्या है, साधारण भाषा में समझिए। इनका कहना है कि टैक्स का कार्यालय और सुरक्षा सेवा के 60 से ज्यादा कर्मचारी ऐसे थे जिन्होंने कहीं न कहीं रूस को सूचनाएं पहुंचाई और अपने देश में गड़बड़ी, और इन दोनों विभागों के मेन शख्स मिल गए थे रूस से। इस वजह से रूस ने यूक्रेन का बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया। और यहीं तक नहीं रुके हैं जेलेंस्की, ये तो उन्होंने सामने आधिकारिक रूप से आकर बताया। जेलेंस्की ने कहा है कि क्राइमिया में जो सुरक्षा सेवा के डायरेक्टर हैं उनको भी पकड़ लिया गया है। हालांकि क्रीमिया इस वक्त कब्जे में है रूस के, लेकिन उसके लिए एक ऑफिस बनाया है यूक्रेन ने और उसके डायरेक्टर को भी पकड़ लिया है। मतलब साफ है, जेलेंस्की का अपना किला दरक रहा है, जेलेंस्की का ये हाल हो रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है और हमने इस बात का अंदेशा आपको पिछले कई वीडियो में किया था और कहा था एक वक्त आएगा जब आप देखेंगे वो बहुत जल्द वक्त आने वाला है, रूस के ऊपर से प्रतिबंध हटेंगे और ये होना शुरू हो चुका है। उसी बैंकों पर लगे प्रतिबंध हटाने जा रहा है यूरोपीय संघ, यानी कि जीत गए व्लादिमीर पुतिन या कुछ और है मामला। तो दरअसल बात क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है? ऐसा एक मास्टर स्ट्रोक की वजह से हो रहा है जिसमें पूरा का पूरा 28 देश घुटनों पर आ गया है और अमेरिका की अब सुनने को तैयार नहीं है। बात दरअसल ये है कि दुनिया भर में खाद्य संकट तो पैदा हो गया। खाद्य संकट पैदा होने के लिए भूखे पेट भजन न होइए गोपाला, खाने के लिए अनाज तो चाहिए। अब दुनिया में विद्रोह न जन्म ले ले, अपने अपने देशों में विद्रोह को रोकने के लिए उसके जो राष्ट्राध्यक्ष हैं अब वो ऐसा तिकड़म लगा रहे हैं कि भैया किसी तरीके से अनाज मिल जाए। 28 देशों के ऊपर एक हथियार ने बहुत तगड़ा वार किया है और वो है भूख के हथियार ने। दरअसल रूस ने बहुत अच्छी रणनीति अपनाते हुए सबसे पहले पोर्ट पर कब्जा किया यूक्रेन का, जहां से अनाज को जाने ही नहीं दिया यूरोपीय देशों में। और दूसरा सबसे बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेल दिया, गैस को भी बंद कर दिया। अब पूरा का पूरा 28 देश घुटनों पर आ गया। यूक्रेन के पास अनाज है भी तो अनाज को वो बेच नहीं पा रहा है, निर्यात ही नहीं कर पा रहा है, क्योंकि यूक्रेन के लगभग सभी छोटे बड़े बंदरगाह रूस के नियंत्रण में है। यूक्रेन पूरे यूरोप में अनाज का सबसे बड़ा निर्यातक है। परिस्थिति ऐसी है कि तुर्की को गेहूं लेना है तो यूक्रेन से बात नहीं कर रहा है, बल्कि रूस से बात कर रहा है कि काला सागर से हमें निकालने दो अनाज। अब शुरुआती कुछ दिनों पहले ही, 15 दिन भी नहीं हुए होंगे, जब आपने देखा होगा यूरोपीय संघ ने बिना सोचे समझे कि आगे रूस क्या एक्शन ले सकता है, प्रतिबंध ठोकने शुरू कर दिए रूस के ऊपर और इनके बैंकों पर प्रतिबंध लगा दिया, रूसी बैंकों को ब्लैक लिस्ट कर दिया। सारा कुछ ब्लैक लिस्ट करने के बाद अब थूक कर चाटने की नौबत आ गई है, क्योंकि रूस ने कहा हमने ये खाद्य संकट पैदा नहीं किया है, पश्चिमी देशों के प्रतिबंधों ने ये खाद्य संकट पैदा किया है। उन्होंने हमारे बैंकों पर प्रतिबंध लगा दिया, हम व्यापार कैसे करेंगे? उन्होंने हमारे डॉलर पर प्रतिबंध लगा दिया, हम व्यापार कैसे करेंगे? कैसे भेजेंगे हम अनाज बाकी दुनिया को? और जब तक ये प्रतिबंध नहीं हटाते हैं तब तक तो संभव ही नहीं है। अनाज की कमी ने गरीब देशों में लाखों लोगों के सामने अकाल का खतरा पैदा कर दिया। अब जब संकट में इस तरीके की बात आने लगी, खास तौर पर अफ्रीकी देशों का दबाव बनने लगा, तब यूरोपीय संघ टूट गया आखिरकार। और अब यूरोपीय संघ प्रतिबंध बैंकों के ऊपर से हटाने की तैयारी कर रहा है। ये बहुत बड़ी जीत है। जैसे ही बैंकों पर से प्रतिबंध हटेंगे, व्यापार के लिए खुली छूट मिल जाएगी रूस को, यानी कि रूस को और भी ज्यादा फायदा होगा। खैर अभी ठहरिए, अभी और भी चीजें हैं जो धीरे धीरे पूरा का पूरा प्रतिबंध ही हट जाएगा। लेकिन क्या अमेरिका इन सब में बच गया? तो अभी तक तो मलाई खा ही रहा है अमेरिका। अमेरिका ने हथियार बेचे, मुनाफा खाया। अमेरिका ने पेट्रोल डीजल बेचे, मुनाफा खाया। बर्बाद हुआ तो यूक्रेन हुआ, बर्बाद हुए तो यूरोपीय देश हुए। लेकिन यहाँ अमेरिका के नुकसान के लिए भी अब एक बहुत बड़ी चीज निकलकर सामने आ रही है। दरअसल इन सब चीजों में डॉलर मजबूत होता चला गया, क्योंकि इनका एक्सपोर्ट बढ़ा, इन्होंने हथियारों को बेचा, अनाज को बेचा, इन्होंने बाकी सारी चीजें बेची, एक्सपोर्ट बढ़ता चला गया। इनकी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, एप्पल, गूगल, जो रेवेन्यू को बढ़ा रही हैं, मतलब इनका करेंसी मजबूत होता जा रहा है। तो बाकी देशों की करेंसी में गिरावट देखने को मिल रही है। एक चीन को छोड़ दे तो चीन को क्यों गिरावट नहीं देखने को मिल रही है? क्योंकि ये बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं। भारत अपने एक्सपोर्ट को बढ़ा रहा है, लेकिन अभी चीन की बराबरी तक नहीं पहुंचा है। जिस दिन भारत का भी एक्सपोर्ट बढ़ जाएगा उस दिन करेंसी पर कंट्रोल हो जाएगा भारत का भी। लेकिन अभी क्या इलाज है? अभी तो कुछ करना होगा। इस तरीके से डॉलर मजबूत होता रहा। इस वक्त हमारे लिए $1 80 रुपए है, पाकिस्तान के लिए $1 221 रुपए है, तो हालात तो थोड़े गड़बड़ हो जाएंगे। तो आपको बता दें, रूस और भारत के बीच तो रुपए रूबल के अलावे दिरहम पर अब व्यापार शुरू हो चुका है। वहीं अब कहा जा रहा है कि अगर भारत पाकिस्तान अपने अपने करेंसी में व्यापार करना शुरू कर दें, रूस भारत ने तो कर ही दिया है, चीन के साथ भी युआन और रुपए में व्यापार शुरू हो जाए तो डॉलर पूरी तरीके से तबाह हो जाएगा, गिर जाएगा और इनकी करेंसी मजबूत बनी रह जाएगी। पर ये ऐसी चीजें हैं जिसका फैसला लेने के लिए काफी मैच्योर होने की जरूरत है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या ये कभी संभव हो पाएगा कि चीन, पाकिस्तान, रूस, भारत व्यापार के लिए एक साथ आ जाएं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।